सो हेडर को थोड़ा सा मैनिपुलेट करते हैं, वापस चलते हैं अपने हेडर के अंदर, header dot H T M L, यहाँ पे कुछ हेडर ऐड करते हैं, ठीक है। सो इस हेडर में मैं एक, यू एल ऐड कर देता हूँ और इसके अंदर एक एल आई, जहाँ पे एक हमारे पास होगा होम के लिए एक यू एल, एंड then एक और यू एल क्रिएट कर लेते हैं हमारे, ये हो जाएगा लेफ्ट साइड के लिए, तो मैं इस पर क्लास ऐड कर देता हूँ लेफ्ट, एंड देन इस पर मैं क्लास अप्लाई कर देता हूँ, क्लास अप्लाई कर देता हूँ राइट, ठीक है। तो एक एल आई क्रिएट किया हमारे पास, ये जो एल आई है ये हो जाएगा होम पेज के लिए, तो हमने ऐड कर दिया जो कि हमारे होम पेज पे जाएगा। यूज़र्स की लिस्ट के लिए एक ऐड कर देते हैं और एक ऐड कर देते हैं हम ऐड यूज़र के लिए, ऐड यूज़र। तो दो लिंक काफ़ी हैं। इसके बाद इसके लिए हम सी एस एस लिख लेते हैं, तो यहीं पे मैं स्टाइलिंग ऐड कर सकता हूँ या फिर मैं नेव बार के लिए अलग से सी एस एस लिख सकता हूँ। सी एस एस के अंदर जाऊँगा मैं और यहाँ पे मैं लिखूँगा header dot C S S. Header dot C S S को header dot H T M L में लेके आना है। तो यहाँ पे हम स्टाइल ऐड करेंगे, लिंक ऐड करेंगे like this, link C S S, and then उसको हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो link dot C S S में मैं स्टाइल ऐड करूँगा तो ये जाएगा C S S slash header dot C S S, तो इससे ये जो सी एस एस है वो ऐड हो जाएगा। नाउ इस सी एस एस में हमको हेडर के लिए सी एस एस लिखनी है, सो लेट्स गो। तो ये रहा हमारा header dot C S S. उससे पहले चलते हैं पेज को रीलोड करके, ये आ गया हमारा लिस्ट। नाउ यहाँ पे मुझे हेडर के लिए अंदर सी एस एस लिखनी है, तो हेडर के अंदर जो यू एल है उसके लिए हम कर देते हैं list style is equals to none, you can see ये हो गया नन। इसके बाद जो लिस्ट है उसको मैं कर देता हूँ डिस्प्ले नॉट लिस्ट, जो हमारा हेडर है उसके अंदर दो यू एल हैं, तो हम हेडर को कर देते हैं, हेडर को मैं कर देता हूँ display flex justify content space between, ठीक है। तो ये दो भागों में बढ़ जाएगा लाइक दिस। देन हर एक यू एल है उसको भी हम कर देते हैं डिस्प्ले फ्लेक्स एंड देन इसमें हम कर देते हैं गैप एट पिक्सल्स का लाइक दिस। ये कुछ इस तरह से बन गया। ओके, नाउ यहाँ पे स्पेस दिख रहा है कुछ, यहाँ पे ज़्यादा स्पेस नहीं है क्योंकि let's see add U L में एक बॉर्डर ऐड करते हैं for testing one pixels solid red, तो इससे मुझे पता चलता है एक्चुअली में एक बॉक्स कैसे क्रिएट हो रहा है लाइक दिस, ठीक है। तो मैं इसको लेफ्ट और राइट कहीं पे भी कर सकता हूँ। तो मेरा जो यू एल है ये जस्ट अ सेकेंड, ओके, तो यहाँ पे हमने कहा स्पेस बिटवीन, तो ये जो डेटा है वो हमारा राइट हैंड साइड पे है। So what I can do, मैं इसको इंस्पेक्ट करके यहाँ से भी अपने सी एस एस को चेक कर सकता हूँ। So if I go here you can see ये मेरा यू एल है, इसमें जो डिस्प्ले फ्लेक्स है ये कुछ इस तरह से, और अगर मैं इस फ्लेक्स पे Align content, justify content center, okay okay I got it. क्योंकि ये लिस्ट एलिमेंट है तो जब लिस्ट में हम काम करते हैं तो ये जो एक्स्ट्रा जो पैडिंग है ये डॉट के लिए आती है, ठीक है। तो जो डॉट दिख रहा था वो हमने हटा दिया था लिस्ट नन से, तो इसको मैं कर दूंगा padding, padding is equal to zero कर देते हैं, margin is equal to zero कर देते हैं, तो ये जो एक्स्ट्रा है वो आपसे हट जाएगा लाइक दिस, ठीक है। नाउ ये जो हेडर है इसमें पैडिंग ऐड कर लेते हैं। ये मेरा हेडर, इसको मैं टॉप पे कर लेता हूँ, तो मेरा पहला एलिमेंट है हेडर। इसमें मैं पैडिंग ऐड करना चाहता हूँ विच इज़ सिक्सटीन पिक्सल्स का, तो दोनों साइड से, चारों साइड से पैडिंग आ जाएगा। मैं चाहता हूँ टॉप पे ये एट पिक्सल्स का रहे and then left and right से कुछ इस तरह से रहे। हेडर में कोई बैकग्राउंड कलर ऐड कर लेते हैं। बैकग्राउंड कलर में मैं कर देता हूँ डार्क कलर। तो मैं एक वेबसाइट का यूज़ करूँगा जहाँ पे मुझे अच्छे अच्छे कलर मिल जाएंगे। यू आई कलर पिकर नाम का ये वेबसाइट है, तो यहाँ से मैं एक डार्क कलर उठाना चाहता हूँ मेरे हेडर के लिए। तो simply I can copy this one, maybe this one, ठीक है। तो मैंने कहा background colour this, and then उसके जो टेक्स्ट कलर है उसको मैं कर देता हूँ this one. Okay, let's see how it looks. तो ये कुछ इस तरह से मेरा हेडर बन गया। इसके अंदर आप देख रहे हो ये जो एक्स्ट्रा दिख रहा है ये क्या है, पैडिंग मार्जिन तो मैंने सेट की नहीं, तो ये जो आ रहा है ये मेरा बॉडी से आ रहा है, ठीक है। तो क्योंकि बॉडी से आ रहा है तो इसको मैं सिंपली अपने पेज लेआउट के अंदर सी एस एस ऐड कर सकता हूँ इसके लिए, या फिर आप इसके लिए कॉमन सी एस एस भी ऐड कर सकते हो जहाँ पे कॉमन सी एस एस रहेगा। तो सी एस एस के अंदर एक और सी एस एस ऐड कर लेते हैं यहाँ पे, कॉमन डॉट सी एस एस। तो ये कॉमन रहेगा हर एक पेज के लिए। Okay, now common dot C S S को मैं ऐड करूँगा अपने पेज लेआउट में। मैंने यहाँ पे ऐड किया link C S S and then मैं कहूँगा C S S slash common dot C S S. Okay, slash C S S common dot C S S. Common dot C S S के अंदर मैं बॉडी के लिए जो पैडिंग है उसको मैं कर दूंगा ज़ीरो, जो मार्जिन है उसको मैं कर दूंगा zero. Now you can see कि कुछ इस तरह से हमारा जो हेडर है वो बन के तैयार है। ओके, परफेक्ट है। Now header dot C S S में चलते हैं। मार्जिन पैडिंग हमने ऐड कर रखी है और इसको मैं कर देता हूँ ट्वेल्व पिक्सल्स, तो थोड़ा सा सही लगेगा मुझे ये ट्वेंटी पिक्सल्स, थोड़ा सा और बड़ा हो गया हेडर। नाउ जो रेड कलर है इसकी हमको ज़रूरत नहीं है, मैं इसको हटा देता हूँ लाइक दिस। तो यहाँ पे ये कुछ इस तरह से बन गया है, ठीक है। नाउ यू एल है, हेडर के अंदर जो यू एल है उसके अंदर जो एल आई है दिस वन, तो एल आई में मैं आ, या तो पैडिंग वगैरह ऐड कर दूं या फिर मैं क्या कर सकता हूँ, जो यू एल में मैंने गैप क्रिएट किया है मैं गैप को बढ़ा देता हूँ। ओके, गैप अगर मैं बढ़ाता हूँ तो बीच में जो स्पेस है वो बढ़ जाएगा। मैं इसको कर देता हूँ twelve pixels, you can see कि जो दोनों के बीच में गैप है वो बढ़ता जाएगा। तो मैं इसको कर देता हूँ sixteen pixel, then you can see कि ये गैप बढ़ रहा है। Okay, now common dot C S में चलते हैं। इसका जो फॉन्ट साइज, फॉन्ट फैमिली है उसको मैं चेंज करके कर देता हूँ इसमें से आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। मैं जो सिस्टम का फॉन्ट है, सिस्टम यूआई, उसको हैंडल करना चाहता हूँ, तो ये जनरेट कर दिया मेरे वी एस कोड ने। तो सिंपली मैं इसको यूज़ करूँगा तो कुछ इस तरह से मेरा फॉन्ट दिखेगा। ओके, नाउ यहाँ पे बॉडी है, बॉडी के अंदर कुछ पैडिंग एंड मार्जिन नहीं है, और पैडिंग एंड मार्जिन मैंने ऐड की थी, तो यहाँ पे देखो कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो इसके लिए जो मेरा पेज लेआउट है, ये जो मेरी बॉडी है, तो मेरा जो हेडर जो है बॉडी के अंदर है, पर मेन कंटेंट मेरा मेन के अंदर होता है, ठीक है। तो मैं common dot C S S के अंदर मेन के लिए भी लिख लेता हूँ। मैं मेन में लिख लेता हूँ कि इसमें मुझे जो मार्जिन है, जो बॉडी है, जो विड्थ है, मैं इसका विड्थ रखना चाहता हूँ नाइन्टी पिक्सल, नाइन्टी परसेंट का, एंड then मैं इसका जो मार्जिन है वो मैं रखना चाहता हूँ ऑटो। तो इससे होगा ये जो मेन की है वो मैंने साइज सेट कर दी है, तो ये नाइन्टी परसेंट है एंड then वो सेंटर में आ चुका है। Then if I go to the this screen size, इसमें भी वो ऐसा दिख रहा है। तो आप यहाँ पे मीडिया क्वेरी ऐड कर सकते हो अपने मोबाइल डिवाइसेस के लिए कि मोबाइल डिवाइस में ये ज़ीरो रहे, हम विड्थ जो है हंड्रेड परसेंट रहे। तो ये कुछ इस तरह से यहाँ मैंने ऐड कर दिया है। I think it's fine for now. Footer dot H T M L में मैं इसको रिमूव कर देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे अपना जो कंटेंट है ऐड कर सकते हो, add footer content here. Okay, तो ये मेरा जो पेज है थोड़ा अच्छा लगने लगा है लाइक दिस। नाउ हेडर में चलते हैं और हेडर में जो लिंक है यहाँ पे हमको लिंक ऐड करना पड़ेगा। तो होम पेज के लिए एक लिंक ऐड कर देते हैं, हमने कहा एंकर टैग एंड इसके अंदर आ जाएगा होम एंड एंकर में हम ऐड करेंगे स्लैश। सेम चीज़ बाकी के लिए भी कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा यूज़र्स के लिए, ये हो जाएगा हमारा ऐड यूज़र्स के लिए। तो यहाँ पे आ जाएंगे सारे यूज़र्स एंड देन यहाँ पे आ जाएंगे add new user. Add new user के लिए हम जाएंगे यूज़र स्लैश ऐड में, जो कि हमने यूआरएल बना के रखा हुआ है। इसके लिए हम जाएंगे स्लैश यूज़र्स पे। That's it. Now if I reload the page you can see ये ब्लू हो गया है। तो मैं सिंपली हेडर के सी एस एस में जाऊंगा, हेडर डॉट सी एस एस, ये रहा हेडर डॉट सी एस एस। मुझे सिंपली क्या करना है कि मेरा जो यू एल है इसके अंदर जो एंकर है या हेडर के अंदर जितने भी एंकर टैग हैं उनका मुझे टेक्स्ट डेकोरेशन को नन कर देना है लाइक दिस। ओके, बट इसका जो कलर है वो चेंज नहीं हो रहा है। So I will simply set the colour inherit, inherit from the header, inherit from the parent component like this. Okay, तो ये कुछ इस तरह से है। होम पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो होम पेज पे आ गया, यूजर्स पे क्लिक करूँगा तो यूजर्स पे आ गया, ऐड यूजर पे क्लिक करता हूँ तो यूजर ऐड यूजर पेज पे आ चुका हूँ। तो ये बन गया हमारा एक प्यारा सा छोटा सा सिंपल सा हेडर।